Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ सूजी ब्रेड टोस्ट की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे सुबह के नाश्ते या फिर बच्चों के tiffin बॉक्स के लिए बहुत ही आसानी से बना लेंगे और ये आधे चम्मच तेल में ही बन जाती है। तो आइए इस रेसिपी को बनाते हैं। सूजी ब्रेड टोस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक बाउल। बाउल में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक कप सूजी। तो यहाँ पे आप मोटे वाली सूजी का भी यूज कर सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक कप दही। जिस कप से मैंने सूजी लिया था उसी कप से दही डाला है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको पानी बहुत ज़्यादा इसमें ऐड नहीं करना है फ्रेंड, पहले इसे मिक्स करना है। और यहाँ पे देखिए मैंने मिक्स किया है, मुझे ये थोड़ा ड्राई ही लग रहा है अभी तक, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है, दो से तीन चम्मच, और इसे मिक्स कर दिया है। और यहाँ पे ये हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो मैंने इसे ढक दिया है और 10 मिनट तक इसे हमें ऐसे ही छोड़ देना है रेस्ट पे। और 10 मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे देखिए ये जो सूजी है वो अच्छे से फूल चुकी है और हमारा जो बैटर है वो आप देख सकते हैं कि अभी फिर से थिक हो चुका है। तो इस टाइम पे अभी हमें इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है फ्रेंड। अभी हम इसमें करेंगे कुछ सब्जियां ऐड। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा कप शिमला मिर्च, ये लगभग एक छोटे साइज़ का शिमला मिर्च मैंने कट किया है छोटे-छोटे टुकड़ों में। आधा कप ही मैंने यहाँ पे प्याज डाला है बारीक टुकड़ों में कटा हुआ। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा कप टमाटर, जिसके बीज मैंने निकाल दिए थे। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है आधा कप ग्रेट किया हुआ गाजर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे हरा धनिया ऐड किया है। सब्जी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड। और यहाँ पे मैंने अभी ऐड किया है एक चम्मच अदरक ग्रेट किया हुआ, दो हरी मिर्च बारीक टुकड़ों में कटी हुई ऐड की है। और अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप पानी लिया है और मैं थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ जितनी ज़रूरत होगी। इस बैटर को हमें पतला बिल्कुल भी नहीं बनाना है क्योंकि हमें इसे ब्रेड पे लगाना है। अगर आप पतला बनाएंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं टिकेगी उसके ऊपर। और यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी का मैंने यहाँ आधा ही डाला है और इतने में हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट है, रेडी है। तो इस टाइम पे अभी मैं ऐड कर दे रही हूँ नमक। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड किया है और इसे भी मैं मिक्स कर लूँगी। तो मसाले आप अपने हिसाब से चाहें तो और भी बढ़ा सकते हैं, मैं इसे बहुत हल्के मसाले में बना रही हूँ। तो अभी ये हमारा बैटर पूरी तरह से रेडी है। साथ में मैंने यहाँ पे लिया है अभी ब्राउन ब्रेड, आप चाहे तो वाइट ब्रेड से भी बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ये धनिया पुदीने की नॉर्मल चटनी जो हम घर में बनाते हैं वही चटनी ली है। तो ये चटनी जो है इसे हम ब्रेड पे इस तरह से लगाएंगे। आप चाहे तो टोमेटो सॉस भी लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास चटनी और सॉस दोनों नहीं है तो आप दोनों भी स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखें मैंने इस तरह से ब्रेड के ऊपर ये चटनी लगा दी है।
और अभी जो हमने सूजी का बैटर बनाया था वो हम इसके ऊपर डालेंगे। तो जितनी मोटी लेयर आप लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं फ्रेंड। मैं जितनी मोटी ब्रेड है उसे थोड़ा सा पतला ही लगा रही हूँ और इस तरह से आप इसे फैला दें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने ब्रेड के ऊपर सूजी को बहुत अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे मैं एक और ब्रेड पे इस तरह से नाश्ता रेडी कर रही हूँ। ये देखिए, पहले आप दो से तीन रेडी कर ले, फिर इसे हमें सेकना है। तो अभी यहाँ पे दो नाश्ता रेडी हो चुका है हमारा। तो अभी मैं इसे सेकूँगी। सेकने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये तवा। तवा पे मैंने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दिया है। यहाँ पे मैं इसे रिफाइंड ऑयल में सेक रही हूँ। आप चाहें तो घी या बटर का भी यूज कर सकते हैं। और इस तरह से ब्रेड को पलट के हमें इसके ऊपर डाल देना है। गैस की फ्लेम को आप लो टू मीडियम रखें फ्रेंड, क्योंकि सूजी को हमें अच्छे से पकाना भी है। और यहाँ पे मैं पीछे से हल्का सा ऑयल ग्रीस कर दे रही हूँ ब्रेड के ऊपर। और इस तरह से आप इसे चम्मच से हल्का सा प्रेस करते हुए सेकें ताकि नीचे से सूजी जो है वो हमारा अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे इसे एक तरफ से पकने में एक मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपको। और अभी मुझे ये थोड़ा सा सेट लग रहा है तो मैंने इसे पलट दिया है और आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से ये सेट हो चुका है। पलटने के बाद भी आप इस तरह से इसे प्रेस करते हुए ही सेकें ताकि ये अच्छे से सिके। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मुझे ऊपर से ये थोड़ा सा और लग रहा है कि सिकेगा तो मैंने इसे फिर से पलट दिया है और बस इसी तरह से मैं इसे सेक लूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड, दो मिनट ही हुए हैं और ये हमारा सूजी ब्रेड टोस्ट पूरी तरह से सेक के रेडी है। तो आप देख सकते हैं कि इसे बनाना कितना आसान है और ये कितना हेल्दी है और साथ में टेस्टी भी। और इसी तरह से मैंने सारे नाश्ते को रेडी कर लिया है और यहाँ पे एक कप सूजी में आप दस ब्रेड टोस्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे अभी आपको कट करके दिखा रही हूँ फ्रेंड। देखिए, मैं इसे पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ, आप चाहें तो चाकू से भी कट कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये कट जाता है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये सब्जियों से भरी हुई कितनी कलरफुल दिख रही है। जब आप ये अपने बच्चों को बना के tiffin बॉक्स में देंगे तो वो मार्केट के पिज़्ज़ा और बर्गर खाना भी भूल जाएंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.